आप में से कुछ लोग बनाते भी होंगे सच बात तो यह है कि सालेट से डाइन टेवल एकडम सच जाती है सालेट कहाने के चाहिए जितने फाइदे क्यों न हो लेकिन बच्चे हमेशा उससे दूर ही भाकते हैं मेरी परिसलोड अब्जर्वेशन यह है कि अगर कुछ ने कुछ एक्साइटिंग करते रहे हम अपनी सालेट के साथ तो बच्चे भी उसकी तरफ खिचे चले आएंगे आज हमारे साथ जो महमान है वो भी कुछ ऐसा ही हमें सिखाने वाली है तो चलिए स्वागत करते हैं शीरिन सिंग का नमस्का शीरिन जी नमस्ते कैसी है आप बिल्कुल बढ़िया स्वागत है आप एरस मेरा सोई में थैंक यू शीरिन जी आप एक चॉकलेट एक्सपर्ट हैं वाली हो रोस्ट चिकन सालेट जिसमें हम इस्तेमाल करेंगे ओलिव ओलिव का रॉकेट लीज और आइसबर्ग लीज का ये मार्केट में इसली अवेलेबल होती है हमारे पास यहां पर है कटा हुआ प्यास, मस्टर, म्योनी, क्रीम क्राकर, क्रूटन, सेलरी, चिली सॉस, कटा हुआ धनिया, कुकुम्बर रेलिश, वाइट पेपर पावडर, सॉल्ट और निम्भू बूग इसके लिए हमेजिए चिकन, हम चिकन ब्रेस्ट यूज दूझ कर रहे है, क्योंकि वायक इसके अंदर भूद एश्यस्य पर्दा फेस् Andreaอง पाइसके वडायills प्यास प्यास तर जो फ्लेवर आता है चिकन में वो थोड़ा से टांगी हो जाता है ओक फोड़ा सा बेसिक औरियंटल तच फिर हम डालते हैं वाइप पेपर पाउडर तेस्ट के लिए सॉल्ट तनिया तनिया, ओके और हम डाल रहे हैं सेलरी सेलरी भी मार्केट में बहुत एजली अवैलेबल होती है तो शीरीन, जब हमें सेलरी ना मिले तो क्या हम थोड़ा सा फैनल या फिर हम सौफ थोड़ा यूज़ कर लें क्योंकि इस अल्मोंस सेम फ्लेवर होता है बल्खुल बल्खुल उसके बाद जो हमारा मेन इंग्रीडियंट है जालेट का चिकन चिकन ब्रेस्ट कंवो डालें गे इसमें हम यह चैसे चिकन ब्रेस्ट हमें डाला इसको थोड़ा सा रोल कर दिया और यूज़ा बहुत सारा निम्भु का रस अच्छा अब हमने इसमें मैरिनेशन के लिए लेमें जूस पी डाल दिया है जी नेक्स टेप यह है कि अब हम इसमें मस्टर्ड डालेंगे मस्टर्ड आढ़ें तो मैंने इसमेर अजी है और अपे लोगम्स प्रींगशन अग्रिण करेंगे इसके इस को बिल खेल विशना है लिए कि अगर किसी के बास नहीं है तो वह इसको फ्राइपैन में भी कर सकते हैं, नहीं तो इसको ओवन में भी कर सकते हैं तो बहुत सारे ऑल्टनेяет वह बहुत सारी ऑप्षिंज हैं और टाइम टुटाइम हम इसको पलकते भी रहेंगे और और यह समय contacted50 कोजब है ठीक है हमारा नेक्स्स्टेप होगा कि जो हमारी जो सर्विंग आळला है जी उसमें हम उसको टैकोरेट कर लेते नोख्य तो सर्विंग बोलbu यहे है इसको डीड करना है हां जी अच् adhere चौकलेट से नहीं इसको हम टैकोरेट करेंगे विद कैनल एकस़ लजाड एकसटाम पंद इसना सब्सक्राइब लेटेस को हम विनेग्रेथ भी होती है हम वो भी राल सकते हैं ठीक है तो इसको मैं पलट देता हूं हैं जी प्लीज अच्छा यह रॉकेट लीव्स भी हम लगा देंगे इन में अच्छा तो शीरीन सालेड बोल तो हमारा तयार है चिकन भी हमारा क्या देखते हैं प्लीज हां देखे इसमें कलर आ गया है बिल्कुल और इसकी वो अरोमा भी आ रही है ताट मीज इस कुक्ट ओके अंदर से भी पक चुका है चली ग्रिल बंद कर देते हैं अब हमारा नेक्स एप होगा कि हम इन चिकन ब्रेस को स्लाइस करेंगे ओके करते हैं तो इसको सीधा-जी दास्लाइस करेंगे तो अम्हारा अग्ला स्टेस्टेक वाकिमिन चिकन पिसस को बोल में प्लेस कर देगे अज़े इसको देखकर मुझे लग रहा है कि काफी वेजिटेरियन भी अपने वेजिटेरियन होने पर तोड़ा साफोस जता रहे होंगे विकाज यह बहुत ही जादा टेस्टी लग रहा है अब इसमें हम जो हमारी जो ड्रेसिंग्स हैं जी वो हम सब प्लेस करेंगे कि यह है कुचुकुंबर रिलिष दिखले में हम विक्स के सते है पाले सुनोक्ते यह फिर्ले से यह मिशिर्म रोख जोह हम तेरे-देरे पकाते द्ब तक की अदा नीय हो जाता है कि यह नहीं को पकाते कि इसको हम को अब आप प्लेस करेंगे से जाल सकते हैं उसके बाद हम डालते है चिली sauce यह नामल शी डाल परसी चाहंसे में तीन ध्रैसिंग सुंहित तीर हिए है ? यह मैंने थोड़ा कम डालती हुँ कियूंके मिर्ची घुते हैं तो Shireen, और आमने दो दढ़ने लगी आपनेघा था तीन बरसिम द्रेशिंग दालेगे तो तीसरी द्रेशिंग क्या है ? तीसरी द्रेसिंग हमारी है मयोनिज मयोनिज, ओके आपको सामधान म्योनीज़ी आपकोद करते हैं यह शहागाने से टो महलते हैं दो समय जसी के जलाता है मैंट कर दो Kerryम क्रém क्राकर्स करीम क्राकर्स भूरे है किसी को बार घर होते हैं तो तो इसे थोड़ा क्रुंची फील आता है तो पहले हम इसको क्रॉश करके डालते हैं अगर आपको इसको जादा ब्यूटिफुल बनाना है तो फिर हम ऐसे भी प्लेस कर से तो आप भी यही सोसती है कि जब तक खाना ब्यूटिफुल ना हो तब तक खाने का मन नहीं करता है तो शिरीम दीन के बाद क्या करें गहीं ? इसके बाद स्कुक्रुटॉटॉन्स क jsर्सका दो एंग करेंगे और यह केसे में उत किरिश्त गाने लाएं और इसको हम सिंपल प्लेस कर देते हैं तो यह भी काफी कुंची हो जाएगा है इससे भी कुंची फील आती है खाने में और लुक्स बीटिफुल तो यहां पर आपके यह साले तयार है तो शिरीन अब यह खाने करें तयार है बिल्कुल मैं से यहां पर दूँ हां जी हां जी एकदम सेफ है हां जी ठीक है मैंने अब इससे कंफर्म कर लिया है कि अब मैं इसे खा सकता हूँ मैं इसे खाने वाला हूँ आप जल्दी से इसके इंग्रीटेंस नोट कीजिए और इसे बढ़ाईए तयार है हमारे पास रोस्ट चिकन सालेड बनाने के लिए आपको जैतून का तेल 1 चोट चम्मच, कटा हूँ प्याज 3 चोटे चम्मच, पिसी हुई सफेध मिल्च 10 चोट चम्मच, नमक स्वाद आनुसार, कटा हुआ हरा धनिया 2 चोट चम्मच, कटे हूई सेलरी 2 चोट चम्मच, चिकन ब्रेस्ट 2 नीमबू 1, मस्टर्ड पेस्ट 2 चोट पत्ते, रॉकेट लीव्ज चार से पांच पत्ते, क्युकंबर रेलिश दो से थीन चोटे चमच, चिली सौस एक से दो चोटे चमच, मियोनेज एक से दो चोटे चमच, क्रीम क्रैकल पिसकिट्स तीन से चार, ब्रेट क्रुटत피ॉटॉन चार से पांट, रोस्टर चिकन सालड बनाने की विधी नोट करें, एक बड़ी कटूरी में जैतून का तेल लें, उसमें प्याज, सफेद मिर्च और नमक डालें, उसके बाद हरा धनिया और सेलरी डाल कर अच्छे तरह मिलाएं, अब चिकन ब्रेस्ट पर इस मिश्रन को लगाएं नेमू का रस डालें और मस्टर्ट पेस्ट लगाएं, थोड़ी देर मारिनेट करके चिकन ब्रेस्ट को ग्रिल करें, चिकन को छोटे टुकड़ों में काटें, आइसबर्ग लेटर्स और रॉकेट लीव्स को एक सर्विंग डिश में बिचाएं, चिकन के पीस रखें, कुक